नमस्कार दोस्तों, Stock Market Study में फिर से एक बार आपको स्वागत है। तो आज यहाँ पे मैं बात करने वाला हूँ एक दिग्गज सेक्टर के बारे में, एक दिग्गज कंपनी के बारे में, जिसका नाम आप पहले ही देख चुके हैं, जिसका नाम है गेल इंडिया। तो गेल के बारे में यहाँ पे बात करने वाला हूँ। तो गेल जो है वो actually natural gas manufacturing and distribution का काम करते हैं। तो इस कंपनी टोटली गवर्नमेंट कंपनी है, टोटली मतलब ज़्यादातर हिस्सेदारी गवर्नमेंट के पास है। तो आप इस कंपनी में निवेश करके रखे हैं तो आपके लिए क्या राय होने वाला है, मैं यहाँ पे कुछ टेक्निकल चार्ट पैटर्न के बारे में भी बताऊंगा। तो वीडियो को पूरा देखना और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर सब्सक्राइब कर लेना। तो चलो फटाफट देख लेते हैं आज के स्टॉक के बारे में। तो आज के जो स्टॉक है वो है गेल इंडिया लिमिटेड। तो गेल जो है वो actually natural gas transmission company है। एक्चुअली नेचुरल गैस यहाँ पे आप देख सकते हैं, GAIL limited is a government owned natural gas corporation. यहाँ पे देखिए responsible for natural gas processing, तो processing and distribution in Indian headquarter. तो गेल का जो बिजनेस है, गेल का जो काम है वो एक्चुअली जितने सारे नेचुरल गैस है, मतलब जितने सारे मतलब नेचुरल गैस और आ, उसका प्रोसेसिंग भी करते हैं, मतलब उसको मैन्युफैक्चरिंग भी करते हैं, साथ ही साथ डिस्ट्रीब्यूशन का भी काम गेल करते हैं। और ये जो गेल जो है वो टोटली गवर्नमेंट सब्सिडरी कंपनी है। मैं पहले ही आपको एक स्टार मार्क देकर एक बात कहना चाहता हूँ। तो गेल जो है वो एक्चुअली गवर्नमेंट सब्सिडरीज कंपनी है। तो यहाँ पे लिखा गया है, आप देख सकते हैं, इसका पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन जो है वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया है, minister of petroleum and natural gas है। तो इस बात को आपको हमेशा ध्यान रखना है। देखिए आज के दिन इस कंपनी में करीबन करीबन 1.80% का तेजी, इस तेजी के पीछे क्या कारण है उसके बारे में जरूर यहाँ पे बताऊंगा और इस कंपनी के बारे में डिटेल्स एनालिसिस, टेक्निकल और फंडामेंटल डिटेल्स यहाँ पे बताऊंगा। तो वीडियो को पूरा देखते जाना, इसका मत करना, बहुत कुछ यहाँ पे जानने का और सीखने को मिलेगा। तो सबसे पहले कौन सा वो कारण है जिसके लिए आज के दिन तेजी देखने को मिला, वो पहले आपको बता दूं। तो मैं यहाँ पे बीएसई वेबसाइट के ऊपर से इस डेटा को डाउनलोड किया हूँ। आप बीएसई एनएसई कोई भी साइट में जाकर डेटा डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं गेल इंडिया लिमिटेड के पीडीएफ फाइल है। तो जो सब्जेक्ट है वो देखिए outcome of the board meeting. Obviously board meeting किया जाता है कोई भी न्यूज आने से पहले और कोई भी आ, मतलब कोई भी कंपनी के ऊपर कोई भी डेटा हो, मतलब कोई भी काम हो रहा है, कोई भी आ, कोई भी एक न्यूज़ हो रहा है तो उसको बोर्ड मीटिंग के द्वारा ही पब्लिश किया जाता है। तो पेमेंट ऑफ इंटरिम डिविडेंड एक ज़बरदस्त यहाँ पे ब्रेकिंग न्यूज है। इंटरिम डिविडेंड देने वाला है कंपनी और वो भी यहाँ पे देख, देख सकते हैं 2021 से 2022 इस रीजन मतलब रिगार्डिंग में आपको डिविडेंड मिलने वाला है। देखिए डिविडेंड कंपनी के लिए मतलब आप इन्वेस्टर के लिए एक बहुत बढ़िया एक महत्वपूर्ण भूमिका ज़रूर निभाता है। देखिए आप बहुत सारे कंपनीज है जिसमें आपको करीबन पाँच परसेंट आठ सात छः परसेंट तक यहाँ पे डिविडेंड दे चुके हैं। तो इतना बढ़िया बढ़िया डिविडेंड आपको मिल चुका है, तो डिविडेंड में से ही आपको फ़ायदा मिलेगा। मान के चलिए कोई कंपनी चार बार साल में चार बार डिविडेंड आपको दिया है, करीबन चार बार मतलब मान के चलिए छोटा कंपनी है तो पाँच रुपया करके ती, तीन चार रुपया करके डिविडेंड दिया और करीबन दस रुपया सालाना आपको डिविडेंड मिला। तो दस रुपये दस रुपया डिविडेंड कोई छोटा मोटा अमाउंट नहीं होते हैं। मान के चलिए आपके पास हज़ार शेयर है उस कंपनी का, तो आपको इसको इंटू मल्टीप्लाई कर देंगे दस से, तो आपको आप आपको इस हज़ार शेयर में करीबन करीबन दस हज़ार रुपया आपको डिविडेंड मिल जाएगा। देखिए आपको कंपनी से तो प्रॉफिट कितना मिल रहा है वो तो अलग से मिलेगा ही, साथ ही साथ आपको डिविडेंड भी मिलेगा। तो डिविडेंड बहुत महत्वपूर्ण होते हैं कंपनी में निवेश करने के लिए। देखिए जितने सारे लॉन्ग टर्म निवेशक है इसका फ़ायदा जरूर लेते हैं और बहुत सारे दोस्तों को जो लॉन्ग टर्म से निवेश करके रखे हैं अच्छा खासा कंपनी में, उसको डिविडेंड जरूर मिला है। हाँ ये भी है, बहुत सारे कंपनी ख़राब है मगर डिविडेंड बहुत ज़बरदस्त देते हैं और बहुत सारी ऐसे भी कंपनी है जो अच्छा खासा काम कर रहे हैं मगर डिविडेंड अभी तक नहीं दिया। आप डी मार्ट को देख लीजिए, डी मार्ट मतलब एवेन्यू सुपर मार्ट, तो एवेन्यू सुपर मार्ट जो कंपनी है वो राधा कृष्णन राधा कृष्ण दमानी जी का जो कंपनी है उसके ऊपर आप देख लेना कोई भी डिविडेंड अभी तक नया नहीं दिया। तो आप क्या कहेंगे, कंपनी ख़राब है? कंपनी फाइव स्टार रेटिंग वाला कंपनी है, ज़बरदस्त कंपनी है, फिर भी डिविडेंड नहीं दिया। देखिए डिविडेंड कंपनी का खुद का ओपिनियन है, वो डिविडेंड देंगे कि नहीं देंगे। तो आप निवेशक है तो आप गवर्नमेंट सब्सिडरीज कंपनी में निवेश करके रखा है तो आपको ह्यूज ह्यूज अमाउंट डिविडेंड मिलता रहेंगे। तो इसी कंपनी भी डिविडेंड भी आपको अनाउंसमेंट किया, आप देख सकते हैं फोर्टी परसेंट डिविडेंड अनाउंसमेंट किया, मतलब इसका जो फेस वैल्यू है उसके हिसाब से फोर्टी परसेंट यहाँ पे डिविडेंड अनाउंसमेंट किया। चार रुपया पार शेयर आपको डिविडेंड मिलेगा, वो भी कौन सा डिविडेंड, इंटरिम डिविडेंड। मैं आपको बहुत दूर बता चुका हूँ, इंटरिम डिविडेंड वो डिविडेंड होता है जो कंपनी का जो ओनर है, मतलब कंपनी का जो प्रमोटर है, वो खुद डिसीजन लेकर खुद आ, मतलब बोर्ड मीटिंग करके वो डिविडेंड और बोनस अनाउंस कर सकते हैं। तो इसके लिए दूसरे के कोई परमिशन लेने की ज़रूरत नहीं होते हैं। मगर अगर प्रमोटर शेयर में कम है तो कोई भी डिसीजन लेने से लेने से पहले जितने सारे एफ आई है, जितने सारे डी आई है, जितने सारे इन्वेस्टर है, आप रिटेल इन्वेस्टर है, आपके पास भी मेल आएगा उसको आ, का, मतलब वोटिंग देने के लिए। अगर वोट ज़्यादा पड़े तभी डिविडेंड और बोनस मिलता रहेंगे। तो यहाँ पे इंटरिम डिविडेंड कंपनी खुद डिसाइड करके डिविडेंड दिया है और डिविडेंड का डेट का लास्ट डेट रहेगा थर्टी फर्स्ट दिसंबर, मतलब थर्टी फर्स्ट दिसंबर से दो दिन पहले आप शेयर खरीदारी कर लेते हैं तो आपको इस कंपनी का डिविडेंड मिल जाएगा चार रुपीज़ पर शेयर। जितने शेयर इस कंपनी के पास आपको रहेंगे तो उतना डिविडेंड आपको मिल जाएगा। तो ये था कंपनी का गुड न्यूज़। और कोई भी डिविडेंड कंपनी दे रहे हैं तो उसके चलते हुए कंपनी में निवेश मत कर देना, उस कंपनी के डिटेल्स एक बार देख लेना। तो कंपनी के बारे में बात करूँ तो कंपनी छोटा मोटा कंपनी नहीं है, बड़ा कंपनी है। 59,000 करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन है। कंपनी का पी रेशियो एकदम लो लेवल में है। साथ ही साथ कंपनी का फेस वैल्यू अभी दस रुपया है, मतलब कंपनी अभी तक स्प्लिट नहीं किया और 444 करोड़ का टोटल shares है। कंपनी डिविडेंड देखिए, इस कंपनी करीबन करीबन 3.83 परसेंट का डिविडेंड दे चुके हैं। कंपनी का डेप्ट देख लीजिए 5900 करोड़, मतलब डेप्ट उतना भी ज़्यादा नहीं है जिस तरीके से गवर्नमेंट सब्सिडरीज कंपनी में डेप्ट आपको देखने को मिलता है। हाँ, मैं ये नहीं कहूँगा सब कम, सब गवर्नमेंट कंपनी में डे, डेप्थ है। आप रेलटेल को देख लीजिए, वहाँ पे जीरो डेप्ट आपको मिलेगा। आप आईआरएफसी देख लीजिए, वहाँ पे भी आपको डेप्ट ना के बराबर देखने को मिलेगा। तो इस तरीके से बहुत कंपनीज है जिसमें आपको डेप्ट फ्री देखने को मिलेगा। तो कंपनी के पास कैश जो है वो 1300 करोड़ का कैश है। कंपनी के पास जो सेल्स ग्रोथ प्रॉफिट ग्रोथ है वो इस कंपनी में टोटली नेगेटिविटी ज़्यादा है। रिटर्न ऑफ इक्विटी 10 परसेंट है, रिटर्न ऑफ कैपिटल एम्प्लॉयड 12 परसेंट है। और यहाँ पे देखिए जो प्रमोटर की हिस्सेदारी है फिफ्टी वन परसेंट और यहाँ पे जो प्रमोटर है वो टोटली गवर्नमेंट है, प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया है यहाँ पे इसका प्रमोटर। तो देखिए कोई भी कंपनी में निवेश कर रहे हैं तो उसके लिए सबसे पहले सारे डेटा आपको चेक करना पड़ता है। तो कंपनी जिस फील्ड में काम कर रहे हैं उस फील्ड में देखा जाए कंपनी सेकेंड लार्जेस्ट कंपनी है, क्योंकि gas distribution and manufacturing company है। तो इनमें से कंपनी सेकेंड लार्ज कंपनी है, वो भी उसके कंपटीटर जितने सारे हैं उसके हिसाब से, मार्केट कैपिटलाइजेशन के हिसाब से। कंपनी का परफॉर्मेंस देखा जाए तो ख़राब नहीं है, उतना ख़राब भी यहाँ पे देखने को नहीं मिल रहा है। तो कंपनी किस तरीके से प्रॉफिट किया वो भी आपको देखना चाहिए। यहाँ पे देखिए सालाना मतलब साल भर की जो प्रॉफिट रेशियो है वो भी शानदार है। थ्री थाउजेंड से टू थाउजेंड टेन, दो हज़ार दस में आपको थ्री थाउजेंड करोड़ का प्रॉफिट किया। उसके बाद four thousand, four thousand four hundred, four thousand three hundred, four thousand seven hundred, उसके बाद फिफ्टीन में, सिक्सटीन में और सेवनटीन में थोड़ा सा प्रॉफिट कम हुआ, three thousand, one thousand eight hundred, three thousand three hundred. फिर से two thousand eighteen, nineteen, twenty, twenty two में अच्छा खासा यहाँ पे प्रॉफिट हुआ, four thousand seven hundred, six thousand five hundred, nine thousand तक पहुँच गया। अभी जो फिलहाल साल चल रहा है six nine thousand three hundred ninety one crore का प्रॉफिट हुआ। तो सारे के पैरा, सारे के सारे पैरामीटर कुछ पॉजिटिविटी नेगेटिविटी में जरूर है, मगर एक चीज़ आपको मैं यहाँ पे दिखाने वाला हूँ जो देखकर आपको इस कंपनी में निवेश करने का जो, जो मतलब जो इशू है वो थोड़ा सा चेंज हो सकते हैं, जो मोटिवेशन है वो चेंज हो सकते हैं। क्योंकि देखिए कंपनी का सेल्स ग्रोथ उतना खास भी नहीं है, कंपनी का प्रॉफिट ग्रोथ भी उतना खास नहीं है, साथ ही साथ company return of equity average है, ये भी चलो मान लेते हैं ठीक ठाक है। मगर जो चीज़ आपको हमेशा देखना है वो है कंपनी सी ए जी आर परसेंटेज, आपको किस तरीके से रिटर्न मिल रहा है वो भी देखना चाहिए। कंपनी आपको जो रिटर्न दे रहे हैं वो ना के बराबर है और नेगेटिव रिटर्न भी आपको मिला है। तीन साल में नौ परसेंट का नेगेटिव रिटर्न, पाँच साल में दो परसेंट का, दस साल में दो परसेंट, एक साल में आठ परसेंट। जो कोरोना के सिचुएशन के बाद हर कोई कंपनी इस एक साल में बहुत अच्छा खासा फिफ्टी परसेंट तक रिटर्न दिया है, मगर ये कंपनी मात्र एट परसेंट रिटर्न आपको दिया है। तो इस टाइप कंपनी में निवेश करके क्या फ़ायदा, मुझे तो पता नहीं। तो आप इसमें निवेश करना चाहते हैं तो इसके ऊपर रिसर्च करिए, उसके बाद निवेश करिए। मुझे इस कंपनी के ऊपर बिग नेगेटिविटी लग रहा है और इस कंपनी के ऊपर मैं डिविडेंड के चलते हुए कोई भी निवेश नहीं करूँगा। और इस कंपनी का जो हिस्सेदारी है मतलब शेयर होल्डर है, वहाँ पे मैं बात करूँ तो प्रोमोटर के पास 51.85% होल्डिंग है, एफ I के पास 18%, डी I के पास 17%, गवर्नमेंट के पास 7.94% और पब्लिक के पास 4.14% होल्डिंग है। तो आप कहेंगे सर यहाँ पे तो फॉरेन इन्वेस्टर और डोमेस्टिक इन्वेस्टर दोनों ही अच्छा खासा माल उठा के रखा है, फिर भी आप कह रहे हैं कंपनी उतना ख़राब है। देखिए कंपनी का जो परफॉर्मेंस है अभी आपको चार्ट पैटर्न में लेकर दिखा देता हूँ। कंपनी का मैक्सिमम चार्ट पैटर्न ओपन कर देंगे तो आपको करीबन नाइन हंड्रेड नाइन्टी परसेंट का रिटर्न, जो कितना वोलेटिलिटी है आप देख सकते हैं। हाँ, फॉरेन इन्वेस्टर कहाँ पे निवेश किया है, लो लेवल में निवेश किया है, तो अगर उसको प्रॉफिट मिल गया तो वो निकल जाएगा। तो आप जितने सारे रिटेल इन्वेस्टर है वो यहाँ पे पैसा फंस सकते हैं उसका। तो यहाँ पे टेक्निकल चार्ट पैटर्न के बारे में बात करूँ, यहाँ पे मैं एक मंथ मतलब वन मंथ का कैंडल यहाँ पे ओपन करके रखा हूँ। आप देख सकते हैं बहुत दिनों तक, बहुत दिनों तक यहाँ पे एक साइड बेसिस पैटर्न में चल रहा है। इस लेवल को अभी तक ब्रेक नहीं कर पाया, बहुत अप्स एंड डाउन करके यहाँ पे एक ट्रेड कर रहा है। अगर इस लेवल को ब्रेक करता है तो मुझे लगता है इस लेवल तक आ सकते हैं, 320 तक आ सकते हैं। मगर इस लेवल को ब्रेक करना होगा, वो भी स्ट्रांगली ब्रेक करना होगा, तभी इस लेवल को टच कर सकते हैं। और यहाँ पे जो चार्ट पैटर्न बन रहा है वो देखिए कितना वोलेटिलिटी है इस कंपनी में। तो अगर इस कंपनी में आपको निवेश करना है तो आप ज़रूर इसके ऊपर स्टडी करिएगा, उसके बाद निवेश करिएगा, क्योंकि कंपनी का परफॉर्मेंस उतना मुझे खास नहीं लग रहा है। तो आपको इस कंपनी में अच्छा खासा निवेशक मतलब आ-, आपको स्टॉक मार्केट में अच्छा खासा निवेशक बनना है तो आप इससे बहुत अच्छा खासा कंपनी आपको मिल जाएगा, तो इस कंपनी को आप अवॉइड कर सकते हैं। तो डिविडेंड के चक्कर में निवेश मत कर देना। मैं वीडियो में वीडियो आपको इसलिए बना के दिया क्योंकि बहुत सारे दोस्त इस, अ, तेजी के पीछे कारण ना जानकर ही और डिविडेंड मिल रहा है इस कारण में ही निवेश कर देंगे और उसके बाद उसका खुद का पैसा फंस जाएंगे और बाद में वो रोने लगेगा। तो इसीलिए मैं वीडियो आपके सामने लेकर आया, क्योंकि मेरा जो मकसद है आपको अच्छा खासा एक निवेशक बनाने का। तो आशा करता हूँ सारे जानकारी आपको मिल चुका है। तो मेरे वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, दोस्तों के साथ शेयर भी करना और चैनल को सब्सक्राइब भी करना। मिलते हैं अगले स्टॉक लेके, तब तक के लिए अच्छे से रहिए, अपने ख्याल रखिए, बाय बाय।